दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया उत्तर प्रदेश सरकार के खिलाफ। उत्तर प्रदेश वसूली कर रही थी उन प्रदर्शनकारियों के खिलाफ जिन्होंने CAA एनआरसी के खिलाफ प्रदर्शन किया था, काफी लंबे समय तक प्रदर्शन किया था। वैसे देखें तो उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉकडाउन के दौरान, कोरोना वायरस के दूसरे लहर के दौरान कुछ भी काम नहीं किया था जनता के लिए। हजारों लाखों की संख्या में मजदूर, किसान मरे भी थे, उनके लाशों को दफनाने का भी उपाय नहीं किया गया और यहां तक कि सड़क के किनारे जो बेचारे अपना रोजगार चलाने की कोशिश कर रहे थे उन्हें भी उठाकर बंद कर दिया गया। रिक्शा चालकों से रिक्शा छीन ली गई, ठेला पर बेचने वाले सामानों से ठेला छीन लिया गया। यही हालात जब वो मजदूर लाखों की संख्या में सड़कों से गुजर रहे थे तो उनके खिलाफ किया गया था। कीटनाशक दवाएं उनके ऊपर छिड़की गई थी। और काम क्या चल रहा है तो राम मंदिर बनाने में वहां के मुख्यमंत्री और बाकी सब प्रधानमंत्री सबने एक तमाशा सा बना दिया। हिजाब के खिलाफ बड़े बड़े नारे, बड़े बड़े प्रदर्शन भी हो रहे हैं, लेकिन जो बाकी ढोंग हो रहा है समाज में, खासकर उत्तर प्रदेश में, उसका कुछ भी जिक्र नहीं है। खैर, तो जो वसूली उत्तर प्रदेश सरकार ने की थी और जिनको नोटिस दिया गया था, सबको ना ही केवल स्थगन कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, बल्कि उसने मना ही कर दी है। उसने यहां तक कहा गया है, उन्होंने अपने आदेश में कहा है कि जो वसूली आपने कर लिया उसे वापस करें और आगे वसूली करना बंद करें, यह प्रजातंत्र के खिलाफ है। साथियों, जहां तक मेरी अपनी खुद की टिप्पणी की बात है, मैं यह नहीं मानता कि इस सुप्रीम कोर्ट के आदेश से कोई बहुत बड़ा परिवर्तन इस देश में आने वाला है। मैं सहमत हूं जो आदेश आया है उससे अच्छी बात है, लेकिन आज के न्यायालय इस पूंजीवाद के इस रूप यानी फांसीवादी सरकार के खिलाफ में कुछ कर सकने में सक्षम नहीं है। इसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप प्रेशर कुकर से जो सीटी निकलता है, जो गैस निकलता है, उसको बंद ना करें, नहीं तो जनता भड़क जाएगी, यानी क्रांति हो सकता है। आप सोचें, इसके पहले सरकार मनमोहन सिंह ने भी कहा था, जब अरब कंट्रीज में जास्मिन रिवोल्यूशन के नाम से वहां की जनता उठ खड़ी हुई थी, उस समय के शासकों के खिलाफ, तो यहां पर उन्होंने कहा था कि भारत में क्रांति नहीं हो सकता। क्रांति से इन लोगों को बहुत भय है। क्रांति मतलब जनराज्य, जनता का राज्य, मजदूरों का राज्य, पूंजीवाद का खात्मा। इनसे बहुत डर है, बहुत भय है इन सबको।
आज जितने भी राज्यों में चुनाव हो रहा है, जितने भी हो रहे हैं, आपस में जितने भी लड़ ले, सब के सब में कांग्रेस, भाजपा, आम आदमी पार्टी, सपा, बसपा, अकाली दल में एक एकता है, एक समानता है, वह है पूंजीवाद की सेवा। और बदले में बहुत सारे कमीशन, दलाली, इलेक्शन बॉन्ड हो, पे पर्क्स हो, एमएलएमपी का दुगुना तुगुना वेतन हो, पेंशन भी दुगुना तिगुना मिलता है। मरने के बाद इनके घर वालों को पूरा का पूरा मिलेगा। दूसरी तरफ़ फौजियों को वन रैंक वन पेंशन नहीं मिलता है। पैरामिलिट्री फोर्सेस के जो पेंशन था उसको खत्म कर दिया गया और सारे सरकारी महकमों को धीमे धीमे करके निजी हाथों में बेचा जा रहा है, जहाँ रिजर्वेशन नामक चीज को खत्म कर दिया जाएगा। आपका रास्ता कुछ और है। राहत भले ही मिल जाए थोड़े समय के लिए, लेकिन यह मुक्ति का रास्ता नहीं है। धन्यवाद दोस्तों।